Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, how are you? I think you will be fine. I am Neelam and I welcome to all of you to our study channel Kautilya Study Zone. आज हम अपना इंडियन पॉलिटिकल 11 चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है BASIC STRUCTURE OF THE CONSTITUTION। यानी जिस BASIC STRUCTURE को हमने काफ़ी बार जो है पिछले चैप्टर्स के अंदर देखा है, जो टर्म बार बार यूज़ हुई है, उसके बारे में हम देखने वाले हैं कि आखिर ये BASIC STRUCTURE है क्या, आखिर ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। तो इससे रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो है हम इस चैप्टर के अंदर देखेंगे। तो देखिए, अगर सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो क्वेश्चन अराइज होता है कि जो पार्लियामेंट है वो जब भी फंडामेंटल राइट को चेंज करने की कोशिश करती है तो कहीं ना कहीं BASIC STRUCTURE जो है वो पिक्चर में आ जाता है। तो ऐसा क्यों? तो देखिए, पार्लियामेंट की पावर के बारे में हमने देखा था कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो आर्टिकल 368 का प्रयोग करते हुए किसी जो भी हमारे CONSTITUTION के अंदर जितने भी प्रोविज़न दिए हुए हैं उनको चेंज कर सकती है, साथ के साथ फंडामेंटल राइट्स को भी, यानी जो हमारे फंडामेंटल राइट हैं उनको भी चेंज कर सकती है, एक्सेप्ट की कंडीशन दी है सुप्रीम कोर्ट ने कि BASIC STRUCTURE को चेंज नहीं कर सकती, बाकी सारे के सारे जो फीचर हैं उनको चेंज कर सकती है, लेकिन बेसिक जो स्ट्रक्चर है उसको चेंज नहीं कर सकती। तो देखिए इसका इवोल्यूशन किस तरीके से हुआ, कैसे जो है ये पिक्चर में आया। तो देखिए कैसे जो है इमरजेंस हुआ इस टर्म का। तो वो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं संकरी प्रसाद केस, जो कि 1951 के अंदर हुआ। तो देखिए संकरी प्रसाद केस जो है, जब हमारा 1950 के अंदर CONSTITUTION लागू हुआ था उसी टाइम पर जो है ये केस आ गया था, संकरी प्रसाद केस 1951 के अंदर, और उसी टाइम पर जो है फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951 जो है वो पास किया गया। यानी स्टार्टिंग में ही पहले ईयर के अंदर ही हमारे CONSTITUTION के अंदर अमेंडमेंट कर दी, यानी हमारे CONSTITUTION 1950 में लागू हुआ था, बनकर तैयार हुआ, उसके बाद जो है 1950 में इसको लागू किया गया, 1949 में बनकर तैयार हुआ ये 26 नवंबर 1949 को। उसके बाद 26 जनवरी 1950 को इसको क्या कर दिया गया, इसको लागू कर दिया गया। उसके बाद देखिए विद इन वन ईयर जो है इसके अंदर अमेंडमेंट भी कर दी गई। अब ये अमेंडमेंट करके क्या किया गया कि जो हमारा राइट टू प्रॉपर्टी था उसको कर्टेल कर दिया गया, यानी जो राइट टू प्रॉपर्टी था उसको क्या कर दिया गया, उसको कर्टेल कर दिया गया। अब देखिए इसके अंदर जो है सुप्रीम कोर्ट ने क्या जजमेंट दी थी संकरी प्रसाद के अंदर केस के अंदर। तो उस टाइम पर जो है ये केस गया कि हमारा जो राइट टू प्रॉपर्टी है इसको क्या कर दिया गया, इसको जो है हमारा ये राइट जो है वो छीन लिया गया है। अब इसके खिलाफ जो है लोग के जो है कोर्ट में जाते हैं और वहाँ पर जो है सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आती है। सुप्रीम कोर्ट जजमेंट देता है कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो जो है पार्ले उसको CONSTITUTION को चेंज कर सकती है। इसके साथ साथ जो फंडामेंटल राइट है, जो कि हमारा राइट टू प्रॉपर्टी था, वो हमारा एक फंडामेंटल राइट था जो कि आर्टिकल 31 के अंदर आता है।
तो आप देख सकते हैं कि वहाँ पर जो है इस आर्टिकल को चेंज कर, इस आर्टिकल को यहाँ से क्या कर दिया गया, रिपील कर दिया गया और ये राइट जो है हमारा हटा दिया गया। तो इसके खिलाफ जो है सुप्रीम कोर्ट में अपील की जाती है और इसके लिए जब सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आता है तो वो कहते हैं कि पार्लियामेंट के पास क्या है, पावर है, वो क्या कर सकती है, किसी भी पार्ट को चेंज कर सकती है, इवन आपके फंडामेंटल राइट भी आपसे छीन सकती है। तो उस टाइम पर इसकी काफ़ी नैरो जो है वो इंटरप्रिटेशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दी गई। अब देखिए आर्टिकल 13 के अंदर हमने डिस्कस किया था, जब हमने अपने फंडामेंटल राइट की जो फंडामेंटल राइट हैं उनके अंदर जब हमने डिस्कस किया था, देखा था कि आर्टिकल 13 के अंदर बताया गया है कि कोई भी ऐसा लॉ जो कि हमारे क्या करता है फंडामेंटल राइट को, जो जो भी लॉ जो भी पार्लियामेंट के द्वारा पास किया जाता है, अगर वो हमारे फंडामेंटल राइट को वॉयलेट करता है या उनको हमारे से दूर करता है, टेक अवे या अब्रिज कर लेता है, तो उस लॉ को क्या बोला जाता है, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया जाता है, इनवैलिड उसको करार दे दिया जाता है। तो देखिए इसके अंदर क्या किया गया, इसको क्यों नहीं दिया गया, क्योंकि इन्होंने फंडामेंटल राइट छीन लिया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको क्यों नहीं कहा कि इस ये अमेंडमेंट जो है वो क्या है, वो नल एंड वॉइड है या अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि उस टाइम पर इन्होंने कहा कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो अमेंडमेंट पास की जाती है ना, उसको लॉ की कैटेगरी में नहीं रखा जाता। उस टाइम पर जो है सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो है ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो पास की जाती है ना, उसको लॉ की कैटेगरी में नहीं रखा जाता। यानी लॉ डिफाइन किए गए थे ना कि किस तरीके से लॉ किसको बोला जाता है, लॉ जो हमारे पार्लियामेंट के द्वारा पास किए जाते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा पास किए जाते हैं, या लोकल जो बॉडीज़ हैं वो जो है लॉ बनाती हैं। तो उन लॉ को इसके अंदर आर्टिकल 13 के अंदर हमने देखा था कि लॉ की परिभाषा उसके अंदर दी गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो की जाती है की जाती हैं उनको लॉ की कैटेगरी में नहीं रखा जाएगा। और इसी वजह से इन्होंने फर्स्ट जो इन्होंने अमेंडमेंट पास की उसके द्वारा जो राइट टू प्रॉपर्टी जो दूर कर दिया गया उसको जो है कोर्ट ने सही ठहराया और कहा कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो आर्टिकल 368 का यूज़ करते हुए किसी भी फंडामेंटल राइट को हमसे दूर कर सकती है, यानी हमसे छीन सकती है। तो ये उस टाइम पर उन्होंने जो है अपनी जजमेंट में कहा था। उसके बाद देखिए ये काफ़ी नैरो इंटरप्रिटेशन थी। उसके बाद देखते हैं कि गोलकनाथ केस आता है 1967 के अंदर। अब इस केस के अंदर क्या होता है कि जो सुप्रीम कोर्ट होता है वो अपनी पहले की जो उन्होंने दी हुई जजमेंट होती है उसको रिवर्स कर देता है, यानी उसको उल्टा कर देता है, यानी उस टाइम पर उनसे गलती हो गई थी, अब उसको क्या करेंगे, वो सही करेंगे। और वो क्या करते हैं, जो सेवनटीन्थ अमेंडमेंट, सेवनटीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल जो अमेंडमेंट 1968 के अंदर होती है उसको क्या कहता है वो कि इसके द्वारा क्या किए गए थे, ये जो अमेंडमेंट पास की गई थी इसके द्वारा पार्लियामेंट ने काफ़ी सारे जो आर्टिकल्स हैं वो क्या कर दिए, काफ़ी सारे एक्ट्स जो हैं स्टेट से रिलेटेड जो एक्ट थे वो नाइन्थ शेड्यूल के अंदर डाल दिए। अब देखिए नाइन्थ शेड्यूल के अंदर अगर कोई भी आ, कोई भी मैटर अगर डाल दिया जाता है ना, तो उसको जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर उस टाइम पर चैलेंज नहीं कर सकते थे, यानी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है नहीं जा सकते थे आप उसको चैलेंज करने के लिए अगर उसको नाइन शेड्यूल के अंदर डाल दिया गया है। अगर नाइन्थ शेड्यूल के अंदर कोई भी जो है पार्लियामेंट के द्वारा कोई भी मैटर उसके अंदर डाल दिया जाएगा तो उससे रिलेटेड कोई भी जो है केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाएगा। इसलिए सुप्रीम कोर्ट में कोई भी केस ना जाए, इस चीज़ को बचाने के लिए इन्होंने क्या किया, पार्लियामेंट ने क्या किया, उसको नाइन्थ शेड्यूल में काफ़ी सारे मैटर्स इन्होंने डाल दिए और इस वजह से क्या हुआ, काफ़ी सारे जो है राइट्स के वॉयलेशन भी होने लगे। तो यहाँ पर फिर से जो है ये इसके खिलाफ जो है सुप्रीम कोर्ट में केस डाला जाता है और फिर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन यहाँ पर निकल कर आता है कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो जो है इम्यूनिटेबल हैं और ट्रांसडेंटल है, यानी आप उनको छीन नहीं सकते, वो जो है अपरिवर्तनीय है, ना ही आप उन्हें चेंज कर सकते हैं। और पार्लियामेंट को ये बोला गया कि आप जो है किसी भी फंडामेंटल राइट को यहाँ पर एब्रिज नहीं कर सकते, यानी आप उनको वायलेट नहीं कर सकते। उसके बाद जो है यहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है उसको भी लॉ की डेफिनेशन के अंदर शामिल कर दिया गया, जो कि आर्टिकल थर्टीन के अंदर दी गई थी। यानी जो पिछले केस में शंकरी प्रसाद के केस में जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो आर्टिकल 13 के अंदर जो लॉ की परिभाषा दी गई है उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को काउंट नहीं किया जाएगा, लेकिन इस केस के अंदर क्या कर दिया, गोलकनाथ केस के अंदर उसको क्या कर दिया, बोला गया कि कानून की यानी लॉ की डेफिनेशन के अंदर जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को भी डाला जाएगा। इसलिए ये जो लॉ आपने बनाया है, जो आप ये अमेंडमेंट कर रहे हैं, जो आपने ये सेवनटीन्थ अमेंडमेंट की है और इसके द्वारा काफ़ी सारे एक्ट्स जो है आपने किसके अंदर डाले हैं, नाइन्थ शेड्यूल के अंदर जो एक्ट डाले हैं वो क्या कहलाएंगे, वो सारे के सारे नल एंड वॉइड हो जाएंगे अगर वो हमारे किसी भी राइट का यानी सिटीज़न के किसी भी राइट का वॉयलेशन करते हैं। अगर उनके राइट को वॉयलेट करते हैं तो वो क्या हो जाएंगे, सारे के सारे नल एंड वॉइड हो जाएंगे। तो ये केस जो है, इस केस के अंदर जो है सुप्रीम कोर्ट ने अपनी काफ़ी वाइड इंटरप्रिटेशन यहाँ पर दी है। उसके बाद जो है पार्लियामेंट को बुरा लग जाता है और वो क्या करती है, फिर रिएक्ट करती है, यानी सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेंट दी थी उसके खिलाफ क्या करती है, फिर वो रिएक्ट करती है और ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1971 के अंदर पास कर देती है। अब इस अमेंडमेंट के अंदर वो क्या मॉडिफिकेशन करती है, क्या चेंज करती है, इसके अंदर वो चेंज ही कर देती है आर्टिकल थर्टीन को, जिसके अंदर लॉ की परिभाषा में बोला था सुप्रीम कोर्ट ने कि यहाँ पर जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी इसके अंदर आएंगी, तो इन्होंने क्या कर दिया, आर्टिकल थर्टीन को चेंज कर दिया और आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट को जिसके द्वारा CONSTITUTION को अमेंडमेंट किया जाता है उसको ही चेंज कर दिया। इन्होंने जो है इनके अंदर क्या मॉडिफिकेशन कर दी। अब देखिए इन्होंने पार्लियामेंट ने क्या किया कि पार्लियामेंट जो है कोई भी जो है क्या कर सकती है, फंडामेंटल राइट को अब्रिज कर सकती है, दूर कर सकती है, मतलब आपसे छीन सकती है। और इस अंडर आर्टिकल 368, 368 के अंदर ये चेंज करके ये प्रोविज़न डाल दिया पार्लियामेंट ने कि आपके किसी भी राइट का यहाँ पर क्या किया जा सकता है, आपसे दूर किया जा सकता है, आपके फंडामेंटल राइट जो है वो आपसे छीने जा सकते हैं। ये पावर किसके पास दे दी गई, ये पावर जो है वो पार्लियामेंट के पास है। और इसके साथ साथ अगर इसके द्वारा जो आर्टिकल 368 के द्वारा अगर कोई भी कानून पास होता है तो उसको आर्टिकल 13 की कैटेगरी में नहीं रखा जाएगा, यानी सुप्रीम कोर्ट ने देखा क्या कहा था पिछले केस में गोलकनाथ में कि आर्टिकल 13 के अंदर जो है 368 के द्वारा जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाई जाती हैं वो आर्टिकल 13 के अंदर लॉ की कैटेगरी में आएंगी, यानी लॉ की डेफिनेशन में उनको शामिल किया जाएगा। लेकिन यहाँ पे पार्लियामेंट ने क्या किया, पूरा CONSTITUTION ही चेंज करके लिख दिया आर्टिकल 13 के अंदर कि इस लॉ की परिभाषा में हमारे जो 30 ये इस आर्टिकल के अंदर जो भी अमेंडमेंट होते हैं 368 के अंदर जो भी अमेंडमेंट जो है पार्लियामेंट करेगी उनको 13 के अंदर लॉ के रूप में काउंट नहीं किया जाएगा। अगर ऐसे काउंट नहीं किया जाएगा तो इसका मतलब ये है कि क्या होगा, पार्लियामेंट आपके फंडामेंटल राइट आपसे छीन सकती है। उसके बाद आता है केशवानंद भारती केस। इसके बाद जैसे ही ये अमेंडमेंट 1971 में जो अमेंडमेंट की जाती है पार्लियामेंट के द्वारा ट्वेंटी फोर्थ, और इसके अंदर जो भी आर्टिकल 368 के अंदर एंड 13 के अंदर जो चेंजेस किए जाते हैं, उसके बाद जो है इसके खिलाफ फिर से जो है सुप्रीम कोर्ट में जो है आ, केस जाता है और वो केस का नाम है केशवानंद भारती केस 1973। अब देखिए इस केस के अंदर क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो कहता है कि ठीक है, पार्लियामेंट ने कहा, पार्लियामेंट ने जो भी यहाँ पर आ, पास किए हैं, जो भी इन्होंने मॉडिफिकेशन की है, जो भी चेंज किया है, तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये सही है, यानी पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो आपके फंडामेंटल राइट को आपसे ले सकती है, छीन सकती है, ठीक है, पावर है उनके पास। लेकिन उन्होंने एक नया जो डॉक्ट्रिन है वो पिक्चर में ला दिया, वो क्या था, basic feature of the constitution, यानी BASIC STRUCTURE, BASIC STRUCTURE को चेंज नहीं कर सकती, यानी आप जो मर्जी चेंज करिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा पार्लियामेंट को कि आप जो मर्जी चेंज करें, लेकिन आप जो है CONSTITUTION का जो BASIC STRUCTURE है उसको चेंज नहीं कर सकते। इसका मतलब ये हुआ कि आर्टिकल 368 के अंदर जो है आप कुछ भी चेंज कीजिए, कोई भी मॉडिफिकेशन आप लाइए, कोई भी अमेंडमेंट कीजिए, लेकिन आप जो है CONSTITUTION का जो BASIC STRUCTURE है उसको चेंज नहीं करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि पार्लियामेंट जो है वो क्या कर सकती है कि फंडामेंटल राइट को टेकन अवे कर सकती है, लेकिन आप जो है जो उसका BASIC STRUCTURE जो फॉर्म करते हैं वो आप जो है उसको जो है वॉयलेट नहीं करेंगे। इसका मतलब ये है कि पार्लियामेंट जो है आपके फंडामेंटल राइट जो है वो भी इतनी आसानी से आपसे छीन नहीं सकती, क्योंकि वो भी एक तरीके से BASIC STRUCTURE का पार्ट है। उनको चेंज कर सकती है, अगर थोड़ा बहुत चेंज करना चाहे चेंज कर सकती है, लेकिन यही बात है कि उसके अंदर जो है उसको आपसे छीन नहीं सकती, क्योंकि वो क्या है आपके BASIC STRUCTURE का, CONSTITUTION का जो BASIC STRUCTURE है उसका पार्ट है। तो यहाँ पर जो है ये पूरी की पूरी पिक्चर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने चेंज कर दी कि केशवानंद भारती केस के अंदर आया कि सारा का सारा जो है इन्होंने सारा का सारा क्या डाल दिया, एक टर्म जो है इन्होंने इनोवेट की BASIC STRUCTURE, उसी के बेस पर इन्होंने जो है पार्लियामेंट ने जितने भी यहाँ पर जो है अमेंडमेंट की थी उन सब के बेस पर ये BASIC STRUCTURE जो है वो टर्म सामने लाकर रख दी, ताकि पार्लियामेंट अपनी मनमर्जी जो भी करे लेकिन इस जो है टर्म को वो नहीं छेड़ सकती। अब देखिए।
कि दोबारा फिर से ये डॉक्ट्रिन जो है रीअफर्म किया गया, रीअफर्म और अप्लाई किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, यानी BASIC STRUCTURE को दोबारा से यूज़ किया किस केस में, इंदिरा नेहरू गांधी केस 1975। इस केस के अंदर दोबारा से सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के अंदर जो इलेक्शन के इलेक्शन से रिलेटेड जो केस था, जिसमें प्राइम मिनिस्टर और स्पीकर के इलेक्शन से रिलेटेड जो केस हुआ था उस और उसके बाद जो है नेशनल इमरजेंसी लगी थी, तो उस केस को आप जो है और अच्छे से देख सकते हैं कि नेशनल इमरजेंसी लगाने का जो रीज़न क्या था उसको आप जो है देख सकते हैं। तो इसके टाइम पीरियड पर क्या हुआ था कि जो इंदिरा गांधी थी वो उस टाइम पर पीएम के लिए उस टाइम पर इलेक्शन चल रहे थे, तो उस टाइम पर जो है इन्होंने ये अमेंडमेंट लाकर ये थर्टी नाइन्थ जो अमेंडमेंट है नाइनटीन सेवेंटी फाइव, ये जो है अमेंडमेंट लाकर इन्होंने एक एक चेंज उसके अंदर लाया था तो CONSTITUTION के अंदर। उसके अंदर इन्होंने कहा कि कोई भी अगर प्राइम मिनिस्टर से रिलेटेड और जो स्पीकर ऑफ लोकसभा है उसके इलेक्शन से रिलेटेड अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है तो वो हर एक जो कोर्ट है सभी कोर्ट्स की जुरिस्डिक्शन से बाहर होगा, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट है चाहे वो हाई कोर्ट है, किसी की जुरिस्डिक्शन में नहीं आएगा। मतलब ये ये खुद ही इसको हैंडल करेंगे, खुद ही इसका सोल्यूशन निकालेंगे, मतलब यहाँ पर कोर्ट बीच में नहीं आएगा। तो ये अमेंडमेंट पास कर दी पार्लियामेंट ने, वो भी अपने फ़ायदे के लिए पार्लियामेंट ने ये अमेंडमेंट पास की कि ताकि जो है यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर और स्पीकर जिसको भी बनाना है वो अपने हिसाब से बना सके और यहाँ पर जो है कोर्ट में कोई भी इससे रिलेटेड डिसीजन ना लिया जाए। तो इस तरीके से जो है फिर उसके बाद जो है कोर्ट ने अपना डिसीजन दिया इसी केस के अंदर। इसके खिलाफ जब केस जो है यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में जाया गया कि इस तरीके से ये अमेंडमेंट पास की है पार्लियामेंट ने, यानी जो गवर्नमेंट है उसने ये वाली जो अमेंडमेंट है वो पास कर दी है। अब इसके खिलाफ जो है लोग केस इसमें जाते हैं, कोर्ट में जाते हैं और ये इंदिरा नेहरू गांधी केस जो है वो पिक्चर में आता है और कोर्ट वहाँ पर अपनी जजमेंट देता है। कोर्ट क्या जजमेंट देता है कि ये जो है पार्लियामेंट की अमेंडिंग पावर से बाहर है, क्योंकि ये BASIC STRUCTURE का पार्ट है। आप इस तरीके से अपनी मन मर्जी से जो है इंडिया का प्राइम मिनिस्टर और स्पीकर इस तरीके से डिसाइड नहीं कर सकते। यहाँ पर जो है लोगों की मर्जी यहाँ पर चलेगी, क्योंकि लोग जो है वो इलेक्शन के द्वारा यहाँ पर जो है आपको अपना प्रतिनिधि बनाते हैं। तो इससे रिलेटेड अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है तो ये जो है आप की अमेंडिंग पावर से बाहर है, आप इसको डिसाइड नहीं कर सकते कि ये कोर्ट की जुरिस्डिक्शन से बाहर होगा कि नहीं। यानी यहाँ पर जो है कोर्ट्स की जो पावर है उनको कर्टेल करने की बात की गई थी और कोर्ट्स की पावर को आप इस तरीके से कर्टेल नहीं कर सकते। और ये भी किसका पार्ट है, ये भी BASIC STRUCTURE का पार्ट है। उसके बाद देखिए पार्लियामेंट फिर से रिएक्ट करती है, पार्लियामेंट रिएक्ट करती है और फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो है एक्ट वो पास करती है 1976 के अंदर। तो देखिए ये जो है क्योंकि BASIC STRUCTURE का यूज़ करके जो सुप्रीम कोर्ट है वो काफ़ी सारी जो उनकी अमेंडमेंट को नल एंड वॉइड का फैसला दे देते थे कि उनकी जो भी अमेंडमेंट पास की जाती थी उनको नल एंड वॉइड करार दे दिया दे दिया जाता था। अब इसमें जो है फिर से पार्लियामेंट क्या करती है, रिएक्ट करती है और वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट लेकर आती है और उसके अंदर जो है फिर से आर्टिकल 368 को क्या कर देती है, अमेंड कर देती है।
अमेंड करने के बाद ये लिख देती है इसके अंदर कि पार्लियामेंट की पावर के ऊपर कोई लिमिटेशन नहीं है, यानी पार्लियामेंट क्या कर सकती है, अपने हिसाब से जो मर्जी चाहे वो डिसीजन ले सकती है, जो मर्जी चाहे वो चेंज कर सकती है, और इसके लिए जो है किसी भी कोर्ट में कोई भी क्वेश्चन नहीं किया जा सकता, यानी उसकी पावर को जो है कोई भी क्वेश्चन यहाँ पर नहीं किया जा सकता अगर वो किसी के भी फंडामेंटल राइट को अवहेलना करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पार्लियामेंट ने अपने आप को अनलिमिटेड पावर दे दी कि पार्लियामेंट जो है वो जो मर्जी चाहे कर सकती है, आपके फंडामेंटल राइट भी ले सकती है, लेकिन उसको कोर्ट में भी चैलेंज नहीं किया जा सकता अगर वो आपके फंडामेंटल राइट की अवहेलना करते हैं। तो इस तरीके की अमेंडमेंट जो है यहाँ पर पास करके ये प्रोविज़न ऐड कर दिया गया। तो दोबारा से फिर से जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस जाता है और यहाँ पर जो मिनर्वा मिल केस है 1980 के अंदर दोबारा से जो है सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर डिसीजन देता है कि यहाँ पर भी क्या कर रहे हैं आप, BASIC STRUCTURE का अवेल अवहेलना कर रहे हैं कि यानी आप जो है CONSTITUTION की जो बेसिक फीचर हैं उनको नहीं मान रहे हैं। CONSTITUTION की बेसिक फीचर क्या है, जुडिशियल रिव्यू, यानी आप जुडिशियल रिव्यू नहीं करने देना चाहते। अगर कोई भी चीज़ गलत होगी तो वहाँ पर जुडिशियल जुडिशरी द्वारा जो रिव्यू किया जाता है आप उसको एक तरीके से क्या कर रहे हैं, कोर्ट को जो है किसी भी डिसीजन को रिव्यू करने से मना कर रहे हैं, यानी आप जो कोर्ट की पावर है उसको कर्टेल कर रहे हैं। तो यहाँ पर फिर से क्या हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने इसको जो है फिर से नल एंड वॉइड दे दिया कि ऐसे आप नहीं कर सकते, आप अपने आप को इस तरीके से लिमिट अनलिमिटेड जो पावर है वो नहीं दे सकते और ना ही जो आप कोर्ट की जो पावर है उसको कर्टेल कर सकते हैं, क्योंकि आपने इसमें कहा है कि आपके पास अनलिमिटेड पावर है और आप जो है अगर उस पावर का यूज़ करते हुए अगर सिटीज़न के फंडामेंटल राइट भी अगर आप ले लेते हैं तो उस कंडीशन में भी आप जो है कोर्ट के अंदर नहीं जा सकते। तो वो चीज़ क्या है, वो गलत है और वो क्या कहलाती है एक तरीके से, वो जो है कोर्ट को रोक रही है कि वो जुडिशियल रिव्यू ना करें। यानी जुडिशियल रिव्यू का मतलब क्या है कि कोई लॉ जो गलत है उसको ना देखे कि ये लॉ गलत है तो इसको क्या किया जाए, नल एंड वॉइड या अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो है इसको करार दिया जाए, क्योंकि जुडिशरी उसको उसकी लीगैलिटी को चेक करेगी, उसकी फेयरनेस को चेक करेगी उस लॉ की, क्या ये लॉ सही है या नहीं है। तो इसी को जुडिशियल रिव्यू बोला जाता है। अब देखिए यहाँ पर जो है सुप्रीम कोर्ट कहता है कहता है कि ये किस तरीके से अवहेलना कर रहा है BASIC STRUCTURE की। तो आप देखिए कि CONSTITUTION के अंदर जो है पार्लियामेंट को लिमिटेड पावर दी गई है और पार्लियामेंट क्या कर रही है, इस पावर को लिमिटेड पावर से एब्सोल्यूट पावर के अंदर चेंज कर रही है। एब्सोल्यूट मतलब पूरी की पूरी पावर किसके हाथ में दे रही है, अपने खुद के हाथ में ले रही है। और ये क्या है, एक तरीके से बेसिक फीचर क्या है, CONSTITUTION की बेसिक फीचर की अवहेलना है, क्योंकि CONSTITUTION ने क्या दिया पार्लियामेंट को, पार्लियामेंट को ओनली लिमिटेड पावर दी है ताकि ये अपनी जो है अनलिमिटेड पावर का यूज़ ना करके लोगों को परेशान ना करने लग जाए और उनके ऊपर जो है अपना आर्बिट्रेरी जो पावर है उसका यूज़ ना करें, अपनी मनमर्जी ना चलाए। इसलिए जो है पार्लियामेंट को क्या दी गई है, लिमिटेड पावर दी गई है। तो पार्लियामेंट जो है अपनी पावर का यूज़ करते हुए इस तरीके से जो है अमेंड करके अपनी जो पावर है वो अनलिमिटेड नहीं कर सकती, यानी लिमिटेड पावर को अनलिमिटेड में चेंज नहीं कर सकती। तो ये एक तरीके से क्या है, BASIC STRUCTURE की अवहेलना है।
उसके बाद देखिए दोबारा से एक केस आता है वमन राव, वमन राव केस 1981। इसके अंदर भी दोबारा से जो है अब BASIC STRUCTURE को फॉलो करता है सुप्रीम कोर्ट। इसी डॉक्ट्रिन को फॉलो करते हुए वो कहता है कि जो भी 24 अप्रैल 1973 के बाद जो भी अमेंडमेंट पास की गई हैं उन सभी पर जो है क्या लागू होगा, BASIC STRUCTURE. कि आप जो है वो सारी की सारी अमेंडमेंट जो है BASIC STRUCTURE के हिसाब से डिसाइड की जाएंगी कि नल एंड वॉइड है कि नहीं। क्योंकि जो पार्लियामेंट था वो क्या कर रहा था कि जो सुप्रीम कोर्ट के रिव्यू से बाहर निकलने के लिए, यानी उनके जुडिशियल रिव्यू में ना आए, इसलिए हर एक मैटर को किस में रख देता था, नाइन्थ शेड्यूल के अंदर रख देता था। नाइन्थ शेड्यूल के अंदर जो है पार्लियामेंट हर एक जो एक्ट को उसके अंदर रख देती थी ताकि जुडिशरी इसको रिव्यू ना कर पाए। लेकिन उसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर इस केस के अंदर कहा कि इस केस के बाद अगर आपने कोई भी जजमेंट, कोई भी अगर मैटर आपने इस शेड्यूल के अंदर रखा है, यानी इस डेट के बाद 1973 की जो डेट है ये 24 अप्रैल 1973 के बाद अगर कोई भी मैटर आपने नाइन्थ शेड्यूल में रखा है वो हर एक मैटर जो है वो जुडिशियल रिव्यू के अंदर आएगा, यानी जुडिशरी रिव्यू रिव्यू करेगी। अगर वो गलत हैं तो उनको नल एंड वॉइड दिया जाएगा, अगर वो सही हैं तो उनको अपहेल्ड किया जाएगा। तो इस तरीके से जो है यहाँ पर इस केस के अंदर ये जजमेंट जो है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दी गई और उसके बाद जो है जो भी नाइन्थ शेड्यूल के अंदर उसके बाद जो भी मैटर रखा जाता है उसको जो है जुडिशरी रिव्यू करती है, इससे पहले के मैटर को नहीं रिव्यू किया जाता। अब देखिए कि एलिमेंट्स कौन से कौन से आते हैं BASIC STRUCTURE के बीच में। तो देखिए यहाँ पर अगर हम प्रेजेंट पोजीशन की बात करें कि पार्लियामेंट की प्रेजेंट पोजीशन क्या है, तो देखिए पार्लियामेंट की प्रेजेंट पोजीशन है उसके अंदर कहा है कि पार्लियामेंट जो है आर्टिकल 368 का यूज़ करते हुए CONSTITUTION का कोई भी पार्ट चेंज कर सकती है, इवन हमारे फंडामेंटल राइट भी चेंज कर सकती है, लेकिन एक ये कंडीशन है कि वो BASIC STRUCTURE को बिना अफेक्ट किए, without affecting the BASIC STRUCTURE of the CONSTITUTION, यानी CONSTITUTION का जो BASIC STRUCTURE है उसको चेंज नहीं करेगी। अब देखिए कि अब जो सुप्रीम कोर्ट है वो क्लैरिफाई करता है कि आखिर ये BASIC STRUCTURE है क्या, इसके अंदर क्या क्या इंक्लूड किया जाता है। तो देखिए जैसे जैसे समय समय पर जो जो केस आए उसके अकॉर्डिंग जो है इसमें काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो जुड़ती चली गई और उसके बाद जो है वो पूरा के पूरे जो एलिमेंट्स हैं वो मिलकर इसको क्या बनाते हैं, एक तरीके से पूरा का पूरा CONSTITUTION का BASIC STRUCTURE तैयार करते हैं। अब देखते हैं कौन कौन से वो एलिमेंट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो एलिमेंट्स हैं, जो नीचे दिए गए एलिमेंट हैं, वो हमारे CONSTITUTION का BASIC STRUCTURE बनाते हैं। अब देखिए कौन सा, सुपरमेसी ऑफ द CONSTITUTION, यानी हमारा CONSTITUTION सबसे ऊपर है, यानी पार्लियामेंट जो अपने आप को सबसे ऊपर पावर दे रही थी वो गलत है। तो इसका मतलब क्या है कि CONSTITUTION जो है वो हमारे ऊपर रूल करता है, उसी के अंदर सारी की सारी पावर है और उसी के हिसाब से हमारी कंट्री को गवर्न किया जाएगा। तो इसलिए सबसे ऊपर ना तो जुडिशरी है, ना ही पार्लियामेंट है, ना ही एग्जीक्यूटिव है, सारे के सारे क्या हैं, ये ये हमारा CONSTITUTION सबसे ऊपर है, सुप्रीम है।
अब देखिए हमारी कंट्री का जो कैरेक्टर है, नेचर है, वो सोवरेन है, डेमोक्रेटिक है, रिपब्लिक है, आप इसको चेंज नहीं कर सकते। सोवरेनिटी है इसकी, ये अपने डिसीजन खुद ले सकता है, यानी इंडिपेंडेंटली डिसीजन लेगा, ऐसा नहीं है कि कोई दूसरे जो है इसके डिसीजन को अफेक्ट करेगा। डेमोक्रेटिक कंट्री है, लोगों के द्वारा जो है इसको गवर्न किया जाता है, रिपब्लिकन कंट्री है, तो यहाँ पर जो है इलेक्शन जो है वो लोगों के द्वारा ही किए जाते हैं, तो लोगों के द्वारा उसके अंदर पार्टिसिपेट किया जाता है और अपने जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो चुने जाते हैं। तो यहाँ पर जो है डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन टाइप की जो है इंडियन पॉलिटी है। उसके बाद देखिए सेकुलर करेक्टर, यहाँ पर जो है हर एक धर्म के लोग जो है यहाँ पर रह सकते हैं। सेकुलर करेक्टर किसी भी धर्म को फॉलो कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप किसी को जो है यहाँ पर मजबूर नहीं कर सकते कि आप जो है किसी सेपरेट अलग धर्म को जो है यहाँ पर फॉलो करें, यानी स्टेट का अपना कोई भी धर्म नहीं है, तो स्टेट जो है किसी एक स्पेसिफिक धर्म को यहाँ पर रिलीजन को बढ़ावा नहीं देगा। सेपरेशन ऑफ पावर, यानी लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी की अलग अलग पावर है, यानी लेजिस्लेचर या पार्लियामेंट जुडिशरी की पावर को यहाँ पर कर्टेल नहीं कर सकता, जैसे कि पीछे जुडिशियल रिव्यू को कर्टेल करने की बात की गई है। इसी तरीके से जुडिशरी जो है वो लेजिस्लेचर के मैटर में जो है यहाँ पर अपना हस्तक्षेप नहीं कर सकते। तो यहाँ पर जो है सेपरेशन ऑफ पावर है, हले हर एक की जो है अपनी अपनी पावर है और ये जो है अपने हिसाब से इसको यूज़ करें। उसके बाद देखिए federal character of the constitution, federal character है, यानी स्टेट के पास भी अपनी पावर है, यूनियन के पास अपनी अलग पावर है। ऐसा नहीं है कि यूनियन जो है सभी स्टेट्स की पावर को यहाँ से छीन ले, तो ऐसा भी नहीं होगा। उसके बाद देखिए यूनिटी एंड इंटीग्रिटी, तो यूनिटी ऑफ नेशन, नेशन की यूनिटी और इंटीग्रिटी को ध्यान में रखना है। ऐसा नहीं है कि आपने यूनिट नेशन की यूनिटी को हार्म कर रहे हैं, कोई भी ऐसा कानून नहीं जो है यहाँ पर पास कर सकती पार्लियामेंट जो नेशन की यूनिटी और इंटीग्रिटी को अफेक्ट करे, तो उसको जुडिशरी क्या कर सकती है, BASIC STRUCTURE का पार्ट बोलकर उसको नल एंड वॉइड दे सकती है। इसी तरीके से वेलफेयर स्टेट, हमारी कंट्री के कंट्री जो है एक तरीके से वेलफेयर स्टेट की तरह काम करेगी, ना कि पुलिस स्टेट की तरह। मतलब डरा धमका अगर काम नहीं करना है, लोगों की भलाई के लिए काम करना है, वेलफेयर स्टेट की तरह काम करना है। जुडिशियल रिव्यू, यानी कोई भी गलत कानून अगर पास किया जाता है तो वहाँ पर जुडिशरी पिक्चर में आती है, तो यहाँ पर इसको भी चेंज नहीं किया जा सकता, ये BASIC STRUCTURE का पार्ट है। उसके बाद देखिए freedom and dignity of individual, हर एक इंडिविजुअल को की अपनी डिग्निटी होती है और फ्रीडम भी है उसको। पार्लियामेंट्री सिस्टम, इसको आप चेंज नहीं कर सकते, पार्लियामेंट्री सिस्टम फॉलो होता है हमारे यहाँ, प्रेसिडेंशियल सिस्टम नहीं होता। इसकी फीचर जो है आगे आने वाले चैप्टर्स के अंदर हम देखेंगे। रूल ऑफ लॉ, यानी हमारे ऊपर जो रूल किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है, लॉ के द्वारा, ना कि लोगों के द्वारा। तो लोग यहाँ पर रूल नहीं करते, यानी जो गवर्नमेंट है वो हमारे ऊपर रूल नहीं कर रही है, बल्कि जो लॉ बनाए गए हैं वो हमारे ऊपर रूल कर रहे हैं। Harmony and balance between the fundamental right and DPSP, यानी डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स। तो देखिए फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी के बीच में क्या रखना है, हार्मनी बनाकर रखनी है ताकि दोनों साथ के साथ चलते रहे। उसके बाद देखिए PRINCIPAL ऑफ इक्वालिटी, सबको इक्वल समझकर आपने चलना है। फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने चाहिए, कोई भी करप्ट प्रैक्टिसेस इसके अंदर नहीं होंगी। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, आप जुडिशरी के इंडिपेंडेंस को कर्टेल नहीं कर सकते, यानी आप उनको मजबूर नहीं कर सकते कि अपने पक्ष में कोई भी डिसीजन देने के लिए। उसके बाद limited power of parliament, parliament की लिमिटेड पावर है कि वो CONSTITUTION को अमेंड कर सके, तो यहाँ पर ये भी BASIC STRUCTURE का पार्ट है जिसको चेंज नहीं किया जा सकता।
इफेक्टिव एक्सेस ऑफ जस्टिस, हर किसी को अधिकार है कि वो जो है जस्टिस उसको मिल सके। PRINCIPAL और एसेंस अंडरलाइंग फंडामेंटल राइट्स, जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनके जो प्रिंसिपल्स हैं और उनकी जो एसेंस है उसको बनाए रखना है। ऐसा नहीं है कि आप सारे के सारे फंडामेंटल राइट को जो है यहाँ पर कर्टेल करते रहें। Power of Supreme Court under article 32, 136, 141 and 142, यानी सुप्रीम कोर्ट को जो पावर दी गई है 32 के अंदर, 32 के अंदर क्या पावर दी गई है ये हम अपना फंडामेंटल राइट के अंदर देख चुके हैं कि अगर आपकी किसी भी फंडामेंटल राइट की अवहेलना होती है तो आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट के अंदर जा सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि आर्टिकल 32 को यहाँ पर क्या नहीं किया जा सकता, कर्टेल नहीं किया जा सकता। आर्टिकल 136 के अंदर क्या है कि स्पेशल लीव, ये स्पेशल लीव से रिलेटेड है। अगर किसी भी आ, किसी भी कोर्ट ने कोई भी डिसीजन दिया है और अगर लगता है सुप्रीम कोर्ट को कि यहाँ पर जो है वो डिसीजन बिल्कुल भी सही नहीं है, तो वहाँ पर जो है यहाँ पर ये सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर क्या कर सकता है, पिक्चर में आ सकता है और वहाँ पर जो है वो वहाँ पर उसको स्पेशल लीव दे सकता है उस केस को, और वहाँ पर जो है केस को सुन सकता है और अपना डिसीजन दे सकता है। आर्टिकल 141, देखिए आर्टिकल 141 के अंदर आता है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो भी ऑर्डर दिया जाता है या जो भी डिसीजन दिया जाता है वो पूरी कंट्री के अंदर हर एक हाई कोर्ट पर और सभी कोर्ट्स पर लागू होगा। अगर उसने कोई डिसीजन दिया है तो वो हर किसी पर लागू होगा, जितने भी हाई कोर्ट्स हैं उन सब पर और जितने भी लोअर कोर्ट है उन सब पर, यानी पूरी कंट्री के अंदर लागू होगा। जो भी सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया है उसको ही माना जाएगा। ऐसा नहीं है कि कोई भी हाई कोर्ट आकर जो है सुप्रीम कोर्ट के दिए गए डिसीजन को पलट दे, ऐसा नहीं होगा। उसके बाद आर्टिकल 142, आर्टिकल 142 के अंदर क्या दिया गया है, ये है सुप्रीम कोर्ट को पावर है कि कंप्लीट जस्टिस करने के लिए सुप्रीम कोर्ट अपनी तरफ से जो है कुछ भी गाइडलाइंस इशू कर सकता है या कुछ भी जो है अपनी तरफ से कोई भी ऑर्डर दे सकता है। तो एक तरीके से कंप्लीट जो जस्टिस है उसको इंश्योर करने के लिए, जैसे अभी हमने देखा अयोध्या केस के अंदर जो है उनको लगा कि जो ये अयोध्या राम भूमि वाला जो जो मुद्दा है और जो बाबर मस्जिद का जो मुद्दा है, तो उसके अंदर जो है सारी की सारी जो ज़मीन है वो दे दी गई थी राम मंदिर को। लेकिन उसके बाद जो है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने देखा कि ये शायद एक कंप्लीट जस्टिस नहीं होगी, इसलिए उन्होंने आर्टिकल 142 का यूज़ करते हुए कुछ और दूसरी जगह पर जो है मस्जिद के लिए भी अलग से क्या कर दिया गया, मस्जिद बनाने के लिए भी अलग से जो है यहाँ पर अलग से ज़मीन देने के लिए लैंड जो है उनको प्रोवाइड की गई। तो एक तरीके से ये जो है इस आर्टिकल का यूज़ करते हुए कंप्लीट जस्टिस जो है वो सुप्रीम कोर्ट द्वारा की गई। तो इसी तरीके से जो है दूसरे कई जगह पर ऐसे ऐसी जजमेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दी जाती हैं। तो ये चार आर्टिकल हैं जिनको जो है आ, क्या नहीं कर सकती, जो पार्लियामेंट है वो सुप्रीम कोर्ट से ये पावर जो है वो नहीं छीन सकती। इसके साथ साथ देखिए हाई कोर्ट की पावर है जो कि आर्टिकल 226 के अंदर आती है और 227 के अंदर आती है। तो देखिए 226 के अंदर कौन सी पावर आती है, आर्टिकल 226 के अंदर आती है कि जो हाई कोर्ट अपनी रिट इशू कर सकता है किसी भी राइट्स को, जो भी फंडामेंटल राइट हैं या दूसरे राइट हैं उनको इंश्योर कराने के लिए जो हाई कोर्ट अपनी रिट इशू कर सकता है। तो यहाँ पर जो है ये हाई कोर्ट की पावर आती है। जो फाइव रिट हमने डिस्कस की हैं अपने सेवन चैप्टर के अंदर, वो सारी की सारी जो है यहाँ पर इशू कर सकता है। 227 के अंदर आता है कि जितने भी जो छोटे कोर्ट हैं, हाई कोर्ट्स, जो भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हैं और जो दूसरे छोटे कोर्ट्स हैं, उनके ऊपर जो है हाई कोर्ट की क्या है, जुरिस्डिक्शन है। यानी तमिलनाडु मान लिया, तमिलनाडु एक स्टेट है, उसके अंदर जितने भी सारे के सारे जो कोर्ट्स हैं, छोटे कोर्ट हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो भी कोर्ट्स हैं, तो उनके ऊपर किसकी, जो तमिलनाडु हाई कोर्ट है उसकी जुरिस्डिक्शन होगी, उसकी सुपरिटेंडेंस होगी, मतलब एक तरीके से उसके ऊपर सुपरिटेंडेंट की तरह काम करेगा। इसी तरीके से जो है दूसरे स्टेट के अंदर आप देख सकते हैं, जैसे पंजाब है, हरियाणा है, तो वहाँ पर जितने भी डिस्ट्रिक्ट स्टेट हैं, जो डिस्ट्रिक्ट जो कोर्ट हैं, छोटे छोटे जो कोर्ट हैं, तो वो देख सकते हैं कि उन सब पर जो है सुपरिटेंडेंट किसकी होगी, जो वहाँ का उससे रिलेटेड जो भी हाई कोर्ट है। तो ये आर्टिकल 227 के अंदर आता है। तो यहाँ पर हमारे जो है एलिमेंट सारे के सारे हमने देख लिए हैं कि कौन कौन से आते हैं, और टाइम टाइम पर इनके अंदर जो है इवॉल्वमेंट जो है वो होती रहती है। अब हम देख सक, दे, देखते हैं कि इसका इवोल्यूशन कैसा हुआ है, कैसे हुआ है। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है BASIC STRUCTURE हमारा सबसे पहले पिक्चर के अंदर आया है। तो ये जो है काफ़ी स्मॉल आपको दिख रहा होगा, तो आप अपनी जो है बुक ओपन कर सकते हैं, वहाँ पर आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। तो ये आपको काफ़ी स्मॉल दिख रहा होगा, तो इसलिए अपनी बुक के अंदर आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। आगे देखिए केशवानंद भारती केस। सबसे पहले अगर हम देखें तो केशवानंद भारती केस के अंदर ही जो है हमारा BASIC STRUCTURE सबके सामने आया कि BASIC STRUCTURE जो है वहीं से इवोल्व हुआ है। तो इस केस को जो है एक तरीके से फंडामेंटल राइट भी के, फंडामेंटल राइट केस भी बोला जाता है, क्योंकि इस टाइम पर काफ़ी सारे फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेशन हो रहा था और उनको जो है टेकन अवे करने की बात हो रही थी, कि उनको जो है ब्रिज करने की बात हो रही थी कि इनको कर्टेल किया जाए। तो इस वजह से ये जो है BASIC STRUCTURE जो टर्म है वो यहाँ पर पिक्चर के अंदर आया। तो इसके अंदर देखिए कि कौन कौन से एलिमेंट उस टाइम पर रखे गए। सुपरमेसी ऑफ द CONSTITUTION, यानी पार्लियामेंट की पावर लिमिटेड है और सबसे ऊपर कौन है, CONSTITUTION है। Separation of power between legislature, executive and judiciary, आप जुडिशरी की पावर को कर्टेल नहीं कर सकते। Republic and democratic form of government, यानी लोगों की यहाँ पर क्या है, सरकार है, लोग अपने हिसाब से जो है यहाँ पर अपने रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं, ऐसा नहीं है कि आप उनकी जो है फ्रीडम और उनकी डिग्निटी को क्या कर रहे हैं, कर्टेल कर रहे हैं। सेकुलर करेक्टर, हमारी कंट्री का सेकुलर करेक्टर होगा। Federal character, sovereignty and unity of India, freedom and dignity of individual, mandate to build a welfare state, यानी आपने वेलफेयर स्टेट बनाना है, ऐसा नहीं पुलिस स्टेट बनाएंगे आप कि जो मर्जी आप जो है एक्शन लेते रहे, यानी लोगों की फ्रीडम आप छीनते रहे, आप लोगों को लोगों की भलाई के लिए काम करना है। पार्लियामेंट्री सिस्टम, ये सारे के सारे जो है हमारे इस केस के अंदर जो है सारे के सारे एलिमेंट निकल कर आए, जिनको हम ऑलरेडी पीछे देख चुके हैं। अब देखिए इंदिरा नेहरू गांधी केस जो कि हमने देखा 1975 के अंदर हुआ, जो कि एक इलेक्शन से रिलेटेड केस था, जहां पर जो है इलेक्शन के अंदर कुछ धांधलेबाजी हुई थी और उसकी वजह से जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये केस गया था और वहाँ पर जो है फिर उस केस से बचने के लिए यहाँ पर नेशनल इमरजेंसी लगा दी गई थी। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है CONSTITUTION के अंदर जो प्रोविज़न दिए गए हैं उनका मिसयूज़ हुआ था। तो इसके अंदर जो है एलिमेंट कौन कौन से हैं कि हमारी कंट्री जो है वो सोवरेन है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, equality of status and opportunity है हर एक इंडिविजुअल को, सेकुलरिज्म है और इसके साथ साथ freedom of conscience and religion है। और आगे देखिए गवर्नमेंट ऑफ लॉज है, ना कि not of man. तो यहाँ पर गवर्नमेंट किसके द्वारा की जाती है? लॉ के द्वारा, ना कि मैन के द्वारा। यानी लोग आपके ऊपर राज नहीं करेंगे, जो लॉ है, कानून है, वो आपके ऊपर राज करेगा। आगे देखिए जुडिशियल रिव्यू, यानी जुडिशी की जुडिशरी की जो लॉ के देखने की, लॉ को रिव्यू करने की जो पावर है वो कि लॉ सही है कि नहीं है। इसके साथ साथ freedom of free and fair election, तो यहाँ पर जो है इन इलेक्शंस को क्या करने की बात की गई थी, फ्री एंड फेयर होने चाहिए इलेक्शन। तो ये एलिमेंट डाले गए BASIC STRUCTURE के अंदर। उसके बाद देखिए मिनरवा में मिनरवा जो मिल केस है 1980 के अंदर जो आया, इसके अंदर जो है पार्लियामेंट की पावर को बताया गया कि लिमिटेड है, क्योंकि पार्लियामेंट ने अपने आप को ज़्यादा ही पावर दे दी थी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू। आगे देखिए फिर से जुडिशियल रिव्यू जो है दोबारा से यहाँ पर बताया गया कि जुडिशियल रिव्यू भी इसका पार्ट है BASIC STRUCTURE का। Harmony between and balance between fundamental right and DPSP, तो यहाँ पर जो है पार्लियामेंट डीपीएसपी को अप्लाई करने के लिए हर बार क्या करती है, फंडामेंटल राइट को अब्रिज करने का प्रयास करती है, कर्टेल करने का प्रयास करती है। लेकिन यहाँ पर बा, बात की है कि दोनों के बीच में हार्मनी बनाकर रखनी है आपने। आगे देखिए अगला केस आता है central central coal field limited case 1980। इसके अंदर जो है इफेक्टिव एसेस और टू द जस्टिस, ये भी हम पीछे देख चुके हैं कि ये भी हमारा जो है BASIC STRUCTURE का एलिमेंट था। उसके बाद देखिए भीम सिंह जी केस 1981 के अंदर हुआ, वेलफेयर स्टेट, इसके अंदर रखा गया कि जो हमारा इंडियन स्टेट है वो वेलफेयर स्टेट की तरह काम करेगा। आगे संपत कुमार केस देख सकते हैं, यहाँ पर दोबारा से रूल रूल ऑफ लॉ और जुडिशियल रिव्यू आया है। आगे ये सांबा मूर्ति केस 1987, ये भी रूल ऑफ लॉ और जुडिशियल रिव्यू। ये हमारे मेनली जो हैं फर्स्ट थ्री आप काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जो हमने देखे हैं। बाकी आप जो है इनको थोड़ा सा एक इनके ऊपर नज़र डाल सकते हैं। जैसे दिल्ली जुडिशियल सर्विस एसोसिएशन 1991 के अंदर हुआ, इसके अंदर जो है सुप्रीम कोर्ट की जितने भी आर्टिकल है 32, 136, 141 और 142 के अंदर जो पावर दी गई है सुप्रीम कोर्ट को, उनको कर्टेल नहीं किया जा सकता, इनको भी जो है BASIC STRUCTURE के अंदर डाला गया है। इंदिरा साहनी केस जो कि 1992 के अंदर हुआ, मंडल केस भी बोला जाता है, जिसमें जो है ओबीसीज को जो कोटा वगैरह दिया गया था 27% से रिलेटेड, उससे रिलेटेड है, तो वहाँ पर भी रूल ऑफ लॉ को किया गया है। आगे देखिए Kumar Padma Prasad case 1992 independence of judiciary की बात करता है, यानी जुडिशरी को इंडिपेंडेंट काम करने दो। उसके बाद क्यों तो हुलोन केस, जिसको पॉपुलर डिफेक्शन लॉ भी बोला जाता है, डिफेक्शन केस, तो यहाँ पर भी बात की है। डिफेक्शन का मतलब क्या होता है कि जो मान लिया कोई यहाँ पर एमएलए है या एमपी है, वो क्या है किसी पार्टी से आया है, किसी पार्टी से जीत कर आया है और वो अपनी पार्टी छोड़ छोड़ कर चला जाता है, तो एक तरीके से उसको बोला जाता है डिफेक्शन, और वो अपनी पार्टी को छोड़ दिए छोड़ देता है तो उसको वहाँ पर डिस्क्वालीफाई किया जाता है, तो इसको बोला जाता है डिफेक्शन, इसी से रिलेटेड है ये। तो यहाँ पर देखिए फ्री एंड फेयर इलेक्शन यहाँ पर बात की गई है, sovereign democratic and republic structure की बात की है हमारी कंट्री का है।
उसके बाद रघुनाथ राव केस 1993 के अंदर आया, यहाँ पर principle of equality and unity of unity and integrity की बात की है। एस आर बोम्मई केस, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जो है थ्री टर्म्स जो है देख सकते हैं आप, फेडरलिज्म, सेकुलरिज्म एंड डेमोक्रेसी, फिर से इनकी बात की गई है दोबारा से। आगे यूनिटी एंड इंटीग्रिटी की बात की है नेशन की, social justice and judicial review, ये बार बार रिपीट हो चुके हैं। आगे देखिए चंद्र कुमार केस जो है, चंद्र कुमार केस, यहाँ पर हाई कोर्ट के जो आर्टिकल 226 और 227 के अंदर जो पावर दी गई है हाई कोर्ट को, उनकी बात की है। इंदिरा साहनी केस दोबारा से सेकंड केस जो आया है 2000 के अंदर, PRINCIPAL ऑफ इक्वालिटी की बात करता है। ऑल इंडिया जजेस एसोसिएशन केस 2002, ये इंडिपेंडेंट जुडिशियली सिस्टम की बात करता है। कुलदीप नायर केस, यहाँ पर डेमोक्रेसी और free fair election. Nagaraj case, principle of equality, दोबारा से यही रिपीट हो रहा है। आई आर केहलो केस, जिसको जो है एक तरीके से नाइन्थ शेड्यूल केस भी बोला जाता है, जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है नाइन्थ शेड्यूल केस। तो यहाँ पर rule of law, separation of power, principle of principle और essence of underlying fundamental right, यानी आप फंडामेंटल राइट को महत्व दीजिए, उनको ऐसे ही मत समझिए कि हर बार जो है उनको कर्टेल करें। जुडिशियल रिव्यू और PRINCIPAL ऑफ इक्वालिटी। उसके बाद है राम जेठमलानी केस 2011 के अंदर, power of the Supreme Court under article 32, इसके अंदर जो पावर है। नमित शर्मा केस जो कि 2013 के अंदर हुआ, freedom and dignity of the individual. Madras Bar Association 2014, तो यहाँ पर जुडिशियल रिव्यू और दोबारा से हाई कोर्ट की जो पावर है 226 एंड 227। तो ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा आपको याद करने की जरूरत नहीं है कि इसके अंदर क्या, इस केस के अंदर कौन से एलिमेंट जो है वो इंक्लूड किए गए हैं, इस केस के अंदर कौन सा एलिमेंट है। बेसिक जस्ट आप क्या कर सकते हैं, एलिमेंट्स के ऊपर नज़र डाल सकते हैं कि कौन कौन से एलिमेंट है जो BASIC STRUCTURE के अंदर इंक्लूड किए गए हैं, क्योंकि कई बार आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, चार ऑप्शन दिए जा सकते हैं, उनमें से बोला जा सकता है कि इनमें से कौन सा एलिमेंट जो है वो जो है BASIC STRUCTURE का पार्ट नहीं है। तो कुछ अलग सा आपको दे देंगे, जैसे पार्लियामेंट्री सिस्टम की जगह यहाँ पर प्रेसिडेंशियल सिस्टम लिख देंगे और बाकी सारे एलिमेंट जो है कोई तीन एलिमेंट यहाँ से डाल देंगे, तो वो पूछा जा सकता है। तो वहाँ पर जो है आपका क्वेश्चन गलत ना हो, तो इसलिए जो है आप सिर्फ इनके एलिमेंट की याद कर सकते हैं। यहाँ पर ये आपको ध्यान रखने की जरूरत नहीं कौन से केस के अंदर कौन सा एलिमेंट जो है यहाँ पर इंक्लूड किया गया, तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जस्ट आप एक नज़र इनके ऊपर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर फिनिश होता है। If you like the video then please like, share and subscribe our channel and press the bell icon for the further notification of the video. Thank you, thank you for watching the video. Take care of yourself and God bless you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.